Hello everyone, Sharde mathematics में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे absolute value. ये क्या होता है? ये होता है हमारा modulus of real number. इसके बारे में हम जानेंगे, इसकी डेफिनेशन जानेंगे, इसकी कुछ थ्योरम्स जानेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की लाइक भी ज़रूर करें। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो ये है हमारा absolute value और इसको हम बोलते भी हैं modulus of real number. ठीक है, अब ये क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या होती है? इसकी डेफिनेशन होती है if x belongs to real number, अगर जो हमारा x है real number से बिलोंग कर रहा है, then its absolute value denoted by mod x। तो जो इसका modulus है, जो इसकी absolute value है, उसको हम किससे डिनोट करेंगे? मॉड एक्स से। इसे मॉड एक्स बोला जाता है, इस टाइप से इसे डिनोट करेंगे। Is defined as follows. ये कैसे डिफाइन होता है? हमारा जो मॉड एक्स है वो mod x equal x if x is greater than and equal to zero. अगर जो हमारी x की वैल्यू ग्रेटर देन है या फिर इक्वल है ज़ीरो के, तो हम मॉड एक्स को किस तरीके से खोलेंगे? तो मॉड एक्स को हम तब x के रूप में ही खोलेंगे। और अगर हमारी जो मॉड एक्स की वैल्यू है वो माइनस एक्स है, सॉरी जो हमारी मॉड एक्स है उसकी वैल्यू हमारी ज़ीरो से छोटी है, तो उसे हम किस में खोलेंगे? उसे हम माइनस एक्स में खोलेंगे। तो देखिए कैसे हम थोड़ा एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। अगर हमारी जो x की वैल्यू है, जो हमारा x है वो है हमारा फाइव है, तो फाइव आप सभी को पता है ज़ीरो से बड़ा है, तो यहाँ पर जो मॉड x है मॉड फाइव वो किस तरीके से खुलेगा? वो हमारा खुलेगा सिंपली फाइव में, सिंपली x में खुलेगा, क्योंकि अगर हमारा जो x की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी होगी तो वो हमारी x में ही खुल जाएगी। तो यहाँ पर पाँच ज़ीरो से बड़ा बड़ा है तो ये मॉड किस में खुल जाएगा? प्लस में ही खुलेगा या फाइव हो जाएगा। ठीक है, अगर हमारा ये क्या होता, ये हमारा माइनस एक्स होता, अगर हमारी जो x की वैल्यू है वो ज़ीरो से छोटी होती, यानी x की वैल्यू माइनस फाइव होती, जो हमारी ज़ीरो से छोटी है। ठीक है, और ये होती तो जो हमारी मॉड x है इसकी वैल्यू क्या होती, इसकी जो वैल्यू है वो हमारी होती, ये माइनस में खुलता, तो ये माइनस में खुलता है यानी माइनस पहले से लगता, फिर हम x की वैल्यू लिखते हैं, x की वैल्यू कितनी है माइनस फाइव, तो माइनस फाइव, तो माइनस माइनस ये कितना हो जाता, प्लस हो जाता, ये बन जाता हमारा फाइव। ठीक है, तो यही है कि अगर हमारा मॉड एक्स की मॉड एक्स है और अगर हमारी जो एक्स की वैल्यू है वो ज़ीरो से बड़ी है या फिर ज़ीरो है तो उसे हम पॉजिटिव में ही खोलेंगे, एक्स में ही खोलेंगे। अगर हमारी ज़ीरो से छोटी है तो उसे हम नेगेटिव में खोलेंगे। यहाँ तक क्लियर हुआ? ये नोट दे रखा है, यही जस्ट मैंने आपको जो एग्जांपल समझाया है उसी का एक पार्ट है। देखिए क्या है, इफ़ ए इक्वल बी, अगर ए और बी इक्वल हैं, यहाँ पर भी मैंने ए और बी इक्वल माने हैं, दो इक्वल माने हैं, then modulus of A equal modulus of B. तो अगर आप इक्वल लेंगे, अगर आप ए और बी दोनों फाइव फाइव लेंगे तो उनका modulus भी इक्वल होगा, ठीक है। But if modulus of A equal modulus of B, अगर हमारा modulus ऑफ ए और modulus बी इक्वल है तो ये ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पर ए और बी भी इक्वल हों। कैसे, यही मैंने बताया आपको। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं कि modulus ऑफ ए और modulus ऑफ बी यहाँ पर दोनों इक्वल हैं। Modulus ऑफ फाइव और modulus ऑफ माइनस फाइव दोनों इक्वल हैं, फाइव फाइव आया है दोनों का। बट यहाँ पर जो ए और बी की वैल्यू है वो इक्वल नहीं है। क्यों नहीं है? एक ए की वैल्यू है फाइव और बी की वैल्यू है माइनस फाइव, इसलिए तो ये modulus तो इक्वल होंगे बट ज़रूरी नहीं है ये आपस में भी इक्वल हों। तो अब इसकी जो थ्योरम्स हैं कुछ उसके बारे में डिस्कस करते हैं। थ्योरम, हमारी पहली थ्योरम है कि जो modulus की एक्स की वैल्यू होती है वो हमेशा क्या होती है, वो हमेशा हमारी ज़ीरो से बड़ी या ज़ीरो के इक्वल होती है। तो इसको हम कैसे समझ सकते हैं, ये प्रूफ भी दे रखा है, छोटा सा प्रूफ है, ये कई सारी थ्योरम है, बस छोटे छोटे प्रूफ है इनके, आप प्रूफ भी देखते चलिए, आपको समझने में थोड़ी आसानी होगी। तो जो modulus एक्स है उसकी वैल्यू ज़ीरो से बड़ी और ज़ीरो के बराबर हो, हो सकती है, यानी ज़ीरो से कभी भी छोटी नहीं होगी modulus की वैल्यू, हमेशा पॉजिटिव में होगी। कैसे, आप देखिए, अगर हम हमारी जो x की वैल्यू है वो ज़ीरो से बड़ी है तो क्या हो जाएगा, modulus x equal x is greater than and equal to zero. जैसे आपने कोई भी x की वैल्यू ले ली जो ज़ीरो से बड़ी हो, आपने जैसे x इक्वल थ्री ले लिया, यहाँ पे ज़ीरो से बड़ी है, तो यहाँ पर क्या होगा, जो हमारी मॉड एक्स है वो हमारा पॉजिटिव में ही खुलेगा, थ्री में ही खुलेगा। तो जब ये हमारा थ्री में ही खुलेगा तो ये जो हमारा थ्री आया है, आपको पता है ये थ्री हमारा ज़ीरो से बड़ा इक्वल है, ठीक है। यहाँ ज़ीरो से बड़ा है, कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ पर तो बड़ा है, तो ये फर्स्ट इक्वेशन मान ली है, यहाँ देखिए फर्स्ट इक्वेशन मान ली है। सेकंड, अगर x की वैल्यू ज़ीरो से छोटी है, अगर x की वैल्यू कुछ भी ले लीजिए आप, माइनस टू ले ली आपने, ये ज़ीरो से छोटी है, तो जो मॉड x की वैल्यू है वो होगा माइनस एक्स, वो भी हमारा ज़ीरो से बड़ा होगा। ये कैसे होगा, आप सोच रहे होंगे कि माइनस एक्स ज़ीरो से बड़ा कैसे होगा। ऐसे होगा, हमने अभी सीखा है मॉड एक्स की वैल्यू, अगर यहाँ पर एक्स की वैल्यू जो है ज़ीरो से छोटी होती है तो हमारा क्या लगता है, मॉड एक्स किसमें खुलता है, माइनस एक्स में। तो माइनस एक्स में खोलेंगे, यहाँ पर पहले माइनस का साइन लगाएंगे, फिर एक्स की वैल्यू यहाँ कितनी है, माइनस टू, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस पॉजिटिव हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, जो कि हमारा ज़ीरो से बड़ा है। तो दोनों ही कंडीशन में आप फर्स्ट और सेकंड में देख सकते हैं जो modulus एक्स की वैल्यू है वो ज़ीरो से बड़ी या ज़ीरो के बराबर ही आएगी, for all x belongs to real number. यहाँ पर या कुछ भी हो सकता है, x की वैल्यू ज़ीरो से छोटी भी हो सकती है, x की वैल्यू ज़ीरो के बराबर भी हो सकती है, x की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी भी हो सकती है। तीनों ही कंडीशन में यहाँ पर जो modulus x की वैल्यू है वो हमारी ज़ीरो से बड़ी ही आएगी या फिर ज़ीरो के इक्वल आ सकती है। ठीक है, सेकंड है हमारी, ये सारे सेम है, आप इसको अच्छे से समझ गए हो तो ये सब आसानी से समझ जाओगे। देखिए modulus x की जो वैल्यू है वो होती है हमारी maximum minus x comma x. तो अगर हमने एक बार ले लिया x की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी ले ली तो modulus x हमारा कितना होगा, x होगा, पॉजिटिव में खुलेगा। जब ये पॉजिटिव में खुलेगा तो पॉजिटिव में खुलने वाला हमेशा नेगेटिव से बड़ा होता है। जैसे फाइव हो गया तो दिए हुए x माइनस एक्स हो जाएगा, माइनस फाइव होगा, तो ये माइनस फाइव से तो ये फाइव बड़ा ही है तो x बड़ा होगा माइनस एक्स से। ठीक है, फिर आगे है अगर x की वैल्यू ज़ीरो से छोटी है, x की वैल्यू ज़ीरो से छोटी है तो modulus x माइनस एक्स में खुलेगा और जो यहाँ पर माइनस एक्स है वो हमारा x से बड़ा होगा। कैसे होगा, वही यहाँ पर अगर हमने x कितना लिया है माइनस फाइव, तो modulus x कितना होगा, पॉजिटिव हो जाएगा, हमेशा पॉजिटिव होता है, फाइव होगा। तो यहाँ पर जो माइनस एक्स है, यहाँ पर देखिए आप माइनस एक्स, एक्स की वैल्यू हमारी माइनस फाइव है तो माइनस का माइनस फाइव क्या हो जाएगा फाइव, तो यहाँ पर जो फाइव है वो माइनस फाइव से बड़ा होगा, इसलिए माइनस एक्स बड़ा है एक्स से। ठीक है, दोनों ही केस में ये देखिए आप, ये दोनों ही केस हैं, इन दोनों केस में क्या हो रहा है, जो modulus एक्स है वो ग्रेटर ऑफ टू नंबर्स, दो नंबर के ग्रेटर है, यहाँ पर माइनस एक्स के और यहाँ पर एक्स के है, तो वही लिख दिया है हमने, hence modulus x equal maximum minus x comma x, और यहाँ पर x belongs to real number. ठीक है, अगली है हमारी modulus एक्स की जो वैल्यू है वो हमेशा या तो एक्स से बड़ी होगी या फिर एक्स के इक्वल होगी, तो वही है, ये सब सेम है। अगर x की वैल्यू हमारी ज़ीरो से बड़ी और इक्वल है तो modulus एक्स हमारा पॉजिटिव में होगा, पॉजिटिव में खुलेगा, तो ये इस x की वैल्यू हमारी x के इक्वल होगी। ठीक है।
और अगर हमारी एक्स की वैल्यू ज़ीरो से छोटी है, माइनस थ्री है एक्स की वैल्यू, तो ये modulus एक्स माइनस में खुलेगा, तो modulus x equal minus x में खुलेगा तो माइनस और माइनस एक्स की वैल्यू कितनी है थ्री, तो ये क्या हो जाएगा थ्री। तो यहाँ पर माइनस एक्स क्या है हमारा थ्री है माइनस एक्स, तो थ्री बड़ा होगा, एक्स हमने क्या लिया था नेगेटिव नंबर है माइनस थ्री से, ठीक है। तो इन दोनों ही कंडीशन में modulus एक्स की वैल्यू या तो एक्स के इक्वल होगी या फिर एक्स से बड़ी होगी, ठीक है। हेंस ये वही है और x belongs to real number, ठीक है। अगली है हमारी, यहाँ पर क्या है, जो x है वो ग्रेटर देन एंड इक्वल है माइनस के modulus ऑफ एक्स से। कैसे है, वो है हमारा वही कंडीशन लेनी है दोनों आपको हर इस क्वेश्चन में एक बार आपको ज़ीरो से बड़ा या या फिर ज़ीरो से बराबर लेना है और अगली बार में आपको ज़ीरो से छोटा लेना है। तो हमने यहाँ पर क्या कर लिया है, यहाँ पर हमने ज़ीरो से बड़ा और बराबर लिया है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, मॉड एक्स की वैल्यू एक्स रहेगी, पॉजिटिव में ही खुलेगा। बट क्या है, जो हमारी modulus एक्स की वैल्यू है वो हमारी greater than and equal to होगी माइनस के modulus एक्स से। कैसे होगी समझते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यह है कि जो modulus ऑफ एक्स है वो माइनस के modulus ऑफ एक्स से बड़ा है। कैसे है पता ही है आपको आ, कि जब x है modulus ऑफ x तो माइनस के modulus ऑफ एक्स कितना हो जाएगा माइनस एक्स। तो यहाँ पर क्या है, x किससे बड़ा है माइनस एक्स से, ठीक है, यही है, यही मैंने यहाँ पर लिखा है। फिर है again if x is less than zero, less than zero है तब modulus ऑफ एक्स कितना हो जाएगा माइनस एक्स। तो modulus of x minus x हो जाएगा। तो modulus of x minus x होने के बाद माइनस का modulus एक्स कितना होगा, माइनस में खोलेंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा, ये एक्स की वैल्यू हमारी आ जाएगी माइनस के modulus एक्स। तो इन दोनों कंडीशन से पता चल रहा है कि जो माइनस के modulus एक्स है उसकी वैल्यू या तो एक्स के इक्वल है या एक्स से बड़ी है, तो वही हमने लिख दिया है। यहाँ पर है फिफ्थ क्या है, modulus ऑफ एक्स की जो वैल्यू इक्वल होती है वो माइनस के modulus माइनस एक्स के इक्वल होती है, ऐसे ये भी प्रूव हो जाएगा। और अगला है आ, जो मॉड एक्स का स्क्वायर होता है वो एक्स स्क्वायर के इक्वल होता है और मॉड माइनस एक्स के स्क्वायर के इक्वल होता है, ठीक है। ये सब आप थोड़ा देख लेना, इनको लर्न कर लेना इन प्रॉपर्टी को, क्योंकि ये आगे के क्वेश्चंस में काम आने वाली हैं। तो आगे की थ्योरम पढ़ते हैं, आगे की थ्योरम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी वगैरह। तो आइए आगे की थ्योरम्स देखते हैं। तो हमारी थ्योरम है, सेकंड थ्योरम है, for all x comma y belongs to Real number prove that x y, हमें क्या प्रूव करके लाना है, modulus of x y equal modulus x dot modulus y, हमें ये प्रूव करके लाना है। ये तीनों दे रखे हैं, तो पहले हम फर्स्ट की बात करते हैं। आइए, तो फर्स्ट क्या है हमारा, ये है हमारा modulus x y equal modulus x dot modulus y. तो सबसे पहले हमें ये दे रखा है, इसका क्या करेंगे हम स्क्वायर कर देंगे। तो जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तो हमें पता ही है ये ऐसे लिखा जाएगा। क्यों लिखा जाएगा? क्योंकि जो modulus एक्स स्क्वायर की वैल्यू है उसको हम एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। मैंने आपको अभी प्रॉपर्टी में बताया था, देखिए इस प्रॉपर्टी में बताया है कि modulus एक्स स्क्वायर को हम एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, तो वही हमने लिखा है इस तरीके से, modulus एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिख लेंगे, फिर स्क्वायर को अंदर भी कर देंगे, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर हो जाएगा। फिर इनको अलग अलग करके लिख देंगे, वही अभी ऐसे से ऐसे लिख देंगे, तो एक्स स्क्वायर को हम modulus एक्स का स्क्वायर लिख देंगे और वाई स्क्वायर को हम modulus वाई का स्क्वायर लिख देंगे। इनको कंबाइन करके लिख देंगे और ऊपर स्क्वायर लिख देंगे modulus x dot modulus y. ठीक है, ये इसके इक्वल था, इसके इक्वल था, तो वही लिख दिया है मैंने थोड़ा आपको समझाने के लिए ये वाली लाइन यहाँ। तो अब हम दोनों तरफ स्क्वायर रूट कर देंगे तो आ जाएगा modulus x y equal plus minus modulus x dot modulus y. ठीक है, तो यहाँ पर जो modulus होता है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता है, तो इसीलिए हम नेगेटिव साइन को रिजेक्ट कर देंगे। रिजेक्टिंग नेगेटिव साइन, हमारी जो एक्स वाई की वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी modulus एक्स वाई की वैल्यू आ जाएगी हमारी modulus x dot modulus y. तो ये पहला हो गया। सेकंड है हमारी, हमें ये प्रूव करके लानी है modulus x plus y is less than and equal to modulus x plus modulus y. ठीक है, तो ये क्या है, ये देखिए, इसको हम ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी भी बोलते हैं। तो ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी आपको प्रूव करने के लिए भी आ, आ सकती है, तो ये काफ़ी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर देख लें आप। ठीक है, तो क्या है, उसी पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही करेंगे, इसका हम स्क्वायर कर देंगे। तो इसको अभी जैसे हमने लिखा था modulus एक्स का स्क्वायर इक्वल एक्स स्क्वायर, उसी प्रोसेस में हमने ये लिख दिया है इक्वल एक्स। अब जब हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोलेंगे तो ये क्या आ जाएगा, a square plus b square plus two a b, x square plus y square plus two x y. फिर क्या किया है हमने, फिर हमने यहाँ पर जो एक्स वाई है उसको हमने इस तरीके से लिख दिया है, क्योंकि आपने अभी एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, अभी मैंने आपको एक प्रॉपर्टी पढ़ाई है। देखिए थर्ड नंबर की प्रॉपर्टी पढ़ाई है मैंने अभी आपको कि जो modulus एक्स होता है वो ग्रेटर देन एंड इक्वल होता है एक्स के। तो वही है, यहाँ पर हमारा एक्स एक्स वाई है, तो modulus x greater than and equal to होता है एक्स के। तो वही यही प्रॉपर्टी हमने लगाई है। तो ये साइन है हमारा जो modulus एक्स वाई की तरफ खुला हुआ है, तो यहाँ पर हम modulus एक्स वाई ला रहे हैं तो इसकी तरफ खोल देंगे और ये लिख देंगे। अभी जस्ट मैंने देखिए, आप नीचे देखिए x square plus y square, इसको अलग करके लिख दिया है क्योंकि अभी हमने पिछली जो थ्योरम है उसी में प्रूव किया है modulus x y equal modulus x dot modulus y, तो वही प्रूव किया है हमने, यहाँ पे भी वही किया है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया है एक्स वाई को modulus x dot modulus y. ये भी हमारा फॉर्मूला बन गया है, इसको हम ए प्लस बी के होल स्क्वायर के तरह से लिख सकते हैं। आप यहाँ पर थोड़ा सा ये और रह गया है, modulus के उसमें लिख लीजिए एक्स स्क्वायर को, एक्स को लिख सकते हैं ना, एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं ना modulus का स्क्वायर, तो उसी की तरह से हमने लिख दिया है, ये फॉर्मूला बन जाएगा। ये हम इसके इक्वल लेके चल रहे थे तो यहाँ पर ये लिख दिया है। तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पर, ये आ जाएगा हमारा आ, इसका हम स्क्वायर रूट हटा देंगे तो ये आ जाएंगे modulus x plus y less than and equal to modulus x plus modulus y. अब हमारी थर्ड है, ये हमारी third modulus x minus y is greater than and equal to modulus modulus का एक्स माइनस modulus वाई फिर मॉड है, ठीक है। तो इसको हम कैसे करेंगे, इसको करने का तरीका है कि हम मॉड एक्स को हम लिख सकते हैं mod x minus y plus y, क्योंकि वाई से वाई कट हो जाएगा तो यही आएगा, तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं। अभी हमने पिछली प्रॉपर्टी में इनइक्वालिटी की प्रॉपर्टी में आपने सीखा है ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी में कि जो मॉड एक्स प्लस वाई है उसको हम ऐसे करके ऐसा साइन लगा के mod x plus mod y में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मॉड एक्स साइन लगा दिया, mod x plus mod y, ये हमारी ट्रायंगुलर इक्वालिटी से आ गया है, ठीक है। फिर इसके बाद क्या होगा, इसके बाद हम यहाँ पर जो मॉड एक्स चल रहा है इस मॉड वाई को इस तरफ ले आएंगे तो ये हो जाएगा हमारा mod x minus mod y less than and equal to mod x minus y, ठीक है। अगेन यही जैसे हमने x की वैल्यू निकाली है y की भी ऐसे ही निकाल लेंगे। y को हम लिख सकते हैं y minus x plus y, y से y कट हो जाएगा, सॉरी यहाँ एक्स है, एक्स से एक्स कट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा modulus y is less than and equal to, इसको वही ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी से हमने अलग अलग ब्रेक करके लिख दिया है। तो फिर हम इसके बाद माइनस एक्स को इधर साइड ले आएंगे तो ये हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, फिर हम y माइनस एक्स से माइनस कॉमन निकाल लेंगे, x माइनस वाई कर देंगे। कॉमन निकालने के बाद एक आपने अभी मैंने पहले आपको बताया है पिछली थ्योरम्स में कि जो x की वैल्यू है वो माइनस मॉड माइनस एक्स के इक्वल होती है, मैंने आपको बताया है, ठीक है। तो देखिए कहाँ बताया मैंने आपको, ये बताया फिफ्थ वाला जो मॉड एक्स है वो माइनस के मॉड माइनस एक्स के इक्वल होती है, तो वही इसको हम इक्वल करके लिख देंगे। और इसमें से क्या करेंगे, हम माइनस कॉमन ले लेंगे, इसमें से इस तरीके से लिख देंगे। तो हमारी फर्स्ट एंड सेकंड जो इक्वेशन है उससे क्या बन रहा है, फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन से बन रहा है हमारा, ये देखिए ये बन रहा है हमारा फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन से। तो यहाँ पर ये वाला और ये वाला सेम है, तो हम modulus x minus y greater than and equal to maximum ये वाला एक्स लिख लेंगे और ये माइनस एक्स लिख लेंगे। आपको मैंने बताया मॉड एक्स इक्वल किसके होता है, ये एक्स कॉमा माइनस एक्स के, तो वही किया है हमने, मॉड एक्स की जगह यहाँ पर वैल्यू लिख दी है, मॉड एक्स लिख दिया है बस इसकी जगह पे, और कुछ नहीं किया है। ये मॉड एक्स लिख दिया है, ये एक्स की वैल्यू है ये वाली, तो यहाँ पर हमने मॉड लगा दिया है टोटल में, ठीक है। ये हमारी हो गई है आज की हमने थ्योरम प्रूव करी है। इससे अगली आने वाली वीडियो में हम देखेंगे बाउंडेड एबव और बाउंडेड बिलो क्या होता है। और agar apko meri video acchi lagi h तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.